साथियों, आज के वीडियो में करमचारियों व शिक्सा जगत की पांच बड़ी खबरें पूरी व लेटेस्ट इंफोर्मेशन के लिए इस वीडियो में आप अंते तक बने रहें 36 गड़ सिक्सा करिमयों को हुआ, सिक्सा विवाग में समीलियन बड़ी खबर सिएम सिवरासी की अनुपस्तिति में ये चार मंत्री चलाएंगे सरकार एरियर्स, डिये, मेंगई बत्ते के 4,000 करोड़ बाकियें करमचारियों की जुनावी वादा, अथेते सिक्सकों को पहली गैबिनेट में नीमित कर देंगे ये का पूरू सिएम कमनलात ने परकार की लेटेस्ट इन्फोर्मेशन देखना पसंद करते हैं तो इस चैनल को सस्क्राइब कीजिए और पास वाली बेल पर प्रेस कीजिए जिससे जब भी वीडियो अपलोड किया जाएगा सबसे पहले आपको प्राप्त होगा नवीन सिख्षक समर की सबसे बड़ी मांग उनिसो चाराणो वाला सिख्षा विभाग ये क्योल मांग बन गए रहे गया क्योंकि मद्यप्रदेश से अलग होगा 36 गड में सभी सिख्षा करिमयों को सिख्षा विभाग में समीलियन कर दिया है तो दोस्तों बिना समय गवाए आदेश देख लेते हैं कि मोबाइल के स्किन पर जो आदेश दिखा जा रहा है 36 गड सासन इसको लिए सिख्षा विभाग मंत्रा लई और नया राइपूर दिनांग 23 साथ 2020 का आदेश है इदे रखा करवांग आपके सामने इस विभाग के समसंके का आदेश दिनांग 12 साथ 2018 को संसोतित करते हैं राजिसासन निमलिकित आदेश जारी करता है वर्स या उससे अधिक की सेवावदी पूर्ण करने वाले 16 बचे पंचायत नगरी निकाय समर्ग के 16,278 सिख्षकों का समीलियन एक नवमबर 2020 से इसकुली सिख्षव विभाग में किया जाता है अगला बिंदू जीन पंचायत नगरी निकाय सिख्षकों दुवारा एक जुलाई 2020 को आट वर सपून कर लिये गए उनका समीलियन भी इसकुली सिख्षव विभाग में एक नवमबर 2020 से किया जाता है समीलियन की सिवासरते विभाग दुवारा जारी के आदेश क्रमागी आपके सामने दे रखाए दिनांग 36 2018 में उलेक अनुसार ही रहीगी सिख्षक पंचायत नगरी निकाय समर्गे के जारी नियुकत आदेश के विरुद ये ति किसी नयाले में प्रकण विशारा दी नहीं तो उनका समीलियन नयाले निने के अधिन रहेगा यादेश निकालाया 36 गड़ के राजजिपाल के नाम से अगली बड़ी खबर एरियर्स डिये और मेंगई भत्ते के 4,000 करोड बाखी ये करमचारियों की इनमें से एरियर्स की राजिये 1,500 करोड मेंगई बत्ता डिये की राजिये 1,500 करोड और इंक्रिमेंट जोके जुलाई में लगना है 1,000 करोड इस परकार कुल 4,000 करोड रूपी की राजिये करमचारियों की जल्दी से इच वीडियो को लाइक कर दीजे और सस्क्राइब कर दीजे आपका लाइक करना और सस्क्राइब करना ही हमारी महेनत का फल है स्थी ठीक होगी तो मिल जाएगा किन्तु कर्मचारियों को मिलने वाला वार्षिक वेतनवर्दी पर भी लगता है सरकार की मंसा ठीक नहीं तो मजबुरान कर्मचारियों को आंदनल का रास्ता अपनाना पड़ेगा चुनावी वादा अथेती सिक्सकों को पहली केविनेट मे नेमित कर देंगी इस ख़बर भोपाल से कांगरेस पार्टी के प्रदेश अध्यक से हम ओप चुनाव में कांगरेस का चेरा स्री कवनलात एक बार फिर चुनावी वादियों करने लगी अथेती सिक्सकों के एक प्रदे निंदी मंदल को बुला कर कवनलात ने वादा किया यदि उप चुनाव के बाद कांगरेस का स्रकार बनी तो पहली केबनेट मिटिंग में अथेती सिक्सकों को नेमित कर देंगी इस में कवनलात सरकार बनने के बाद सबसे ज्यादा प्रसंता अथेती सिक्सक, अथेती विदवान एवं समिता कर्मचारिक हुई थी उन्होंने खुले आम जस्न मनाये था, सुरुवात के तीन महिने इंतिजार किया और फिर मेल मुलाकात का सिलसिला सुरु हुआ, कवनलात और कर्मचारिकी बीद सेतु का काम करने वाले विधा जीतु पटवारीको मंत्री बनाये गया, अथेती हम समिता के सुरुवात से 6 महिने में जी निमेतिगण का वादा नहीं किया था, बलकि निमेतिगण की निती बनाने का वादा किया था, नमबर दो वचन पत्र 5 साल के लिए होता है, आई एफमस में अड़के कर्मचारियों के वेतन वा इंक्रीमेंट, विसे इस खवर भोपाल चे, मत्य परतेस कर्मचारी कांग्रे एफमस में अड़क गया है, यह वा वित्य विभाग के लिगारी प्रावलम सालौ नहीं कर रही है, सुवम शिद्ध की सची मध्यप्रदेश कांग्रेस कांग्रेस ने बताया के मदिप्रदेश के कर्मचारियों के वेतन स्वत्तों का भुगतान वित्त विभाग आएफमेस के माध्यम से करता है जो वित्त विभाग के वरिष्ट अधिकारी की क्रपा पर संचाली थी यहुन संधारी थी जब अधिकारी चाते हैं तम उनकी क्रपा से कर्मचारियों के आनिता गेरमान्या प्राप्त आमान्य कर्मचारी संगडों के विरोध एवं आंदलों का सामना करना पड़ रहा है जिसके कान सरकार की चावी दूमिल होती है और अन्य विकास के कारें भी प्रभाईत होती ही मद्य प्रतेश सासन दोवारा अनुकमपा नियुकती के संब्ध में नए दिसाने देश प्रतम वर्ज 70 प्रतिसत दीती वर्ज 80 प्रतिसत और 30 वर्ज 90 प्रतिसत असी इस्टाय पेड के रूप में दे होगी इस बाबत अयक्तु लेखा कोज दोवारा आफेव में साफ्ट्व में कोई अपडेट नहीं कर रखाई जिसके कांड जन्वरी मा से अनुकमपा नियुकती कर्मचरियों को वेतन प्राप्त नहीं हुआए जिसके कांड उनकी आर्थिक स्थिती खराब हो गई आखरी बड़ी ख़बार जोकी बहुपाल से लगी है कोरोना पाजीटी उपाई जाने के बाद सीएम सीवरासी चोहान आइसोलेशन में चले गई ग्रह मंत्री डाक्टर नरोत्रम मिस्रा ने बताया कि सीवरासी चोहान को चिरायों अस्पताल में भरती किया जा रहाए आने वाले 14 दिनों तक वे किसी भी फाइल पर हस्ताक्सर नहीं कर पाएंगी ऐसी इस्तिति में मद्य प्रतेस सरकार के संचालन के लिए उन्होंने अपने इस्थान पर चार मंत्रियों को नियुक्त किया आए चार मंत्री को ने आगे बताये जाएंगे कि मुझे कोई-19 के लक्सर आ रहे थे टेस्ट के बाद मेरे रिपोर्ट पाजिटिव आईए मेरे सभी साथियों से अपीले कि जो मेरे संपरक में आए वह अपना कोरोना टेस्ट कर वाले मेरे निगट संपरक वाले लोग कारेंटेन में चले जाएं उन्होंने काए कि कोई- कोई-19 के समय पर इलाज हो जाता है तो बिल्गुल ठीक हो जाता है मैं 25 मार्च से प्रतेक साम को कोरोना संक्रमन के सितिके समिक्सा बेटक करता रहा हूं मैं यथा संपव अब वीडियो कान्फोरेंसिंग से कोरोना की समिक्सा करने का प्रियास करूंगा मेरी अनुपस्तित सब्सक्राइब करेंगी मैं स्वेंबी इलाज के दोरान प्रदेश में कोई-19-19 की हरसंबाव प्रियास करता रहूं जाते-जाते इस वीडियो को लाइक कीजिए और इस चेनल को सब्सक्राइब कीजिए वापासवाली बेल पर प्रेस कीजिए जिस से जब भी वीडियो आपको प्राप्त होगा इस चेनल के अगर अगर वीडियो देखना चाहते हैं तो भी आपके सामने चल रहे हैं उनको देखिए और अधिस सदिक सेर कीजिए थैंक यू